Hello friends, good morning. मैं हूं एमजे। आज है 12 तारीख। हमने 5 तारीख को Pruning की थी। एग्जैक्टली 7 दिन कंप्लीट हो चुके हैं। 7 दिन बाद का आप रिजल्ट देख रहे हो। 7 दिन के बाद मेरे प्लांट के ऊपर बहुत सारे नए नोड्स एरिया खुलना शुरू हो चुके हैं। अब ये जो पर्टिकुलर प्लांट है, ये प्लांट के ऊपर सबसे ज़्यादा अभी रिज़ल्ट फास्ट देखने को मिल रहा है। दूसरे अभी जो प्लांट है उसके ऊपर उतना फास्ट रिजल्ट देखने को नहीं मिल रहा है, तो इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। डिपेंड करता है हर एक प्लांट के रूट सिस्टम के ऊपर, हर एक प्लांट के खुद के नेचर के ऊपर कि वो Pruning के बाद कितना जल्दी अपने आप को रिकवर करता है। तो ये चीज़ आप समझ के चलिए कि अगर आपके प्लांट ने 7वें दिन पे बहुत सारे नोड एरियाज़ ओपन नहीं किए हैं तो उसमें घबराने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। आप एक नॉर्मल चीज़ पे टिके रहिए कि आपको शावरिंग करनी है, मॉइस्चर मेंटेन करना है। ये दो चीज़ आप मेंटेन करते रहिए। ज़्यादा Fertilizer देने की अर्जेंसी मत करिए। अब जैसे कि फ्रेंड्स ये प्लांट के ऊपर बहुत सारे नोड एरियाज़ खुल चुके हैं और पत्ते बनने का प्रोसीजर चल रहा है, जबकि दूसरे प्लांट में अभी धीरे धीरे नोड एरियाज़ मेरे ओपन होना शुरू हो रहे हैं अभी भी। तो ऐसे में मैं 7वें दिन से Fertilizer देना शुरू करूंगा। लेकिन अगर आपके प्लांट के ऊपर ऐसा रिजल्ट अभी तक देखने को नहीं मिल रहा है, ये जो देख रहे हैं फ्रेंड्स ये नोड एरियाज इसके ओपन हो रहे हैं, तो ये रिज़ल्ट अगर आपको देखने को नहीं मिल रहा है तो थोड़े 3-4 दिन आप और वेट करिए और देखिए प्लांट के नोड एरियाज ओपन हो रहे हैं, उसके बाद से ये Fertilizer शुरू कर दीजिएगा। क्योंकि बहुत सारे लोग बाद में पूछते हैं, सर आपने 7वें दिन बोला था, सर आपने 5वें दिन बोला था, सर आपने 10वें दिन बोला था। देखिए दिन क्या, मैं जो दिन बोलता हूँ उसका मतलब ये नहीं है कि वही दिन पे आपके प्लांट ने भी रिजल्ट दिया होगा। मेरे प्लांट के अकॉर्डिंग मैं दिन डिसाइड करता हूँ। मेरे प्लांट के ऊपर इतना जल्दी रिजल्ट आ चुका है इसलिए मैं Fertilizer अप्लाई करने ही वाला हूँ। लेकिन अगर आपके प्लांट के ऊपर इतना जल्दी रिजल्ट नहीं आया है तो बाद में थोड़ा सा वेट कीजिए ये रिजल्ट आने तक। एटलीस्ट लास्ट में लास्ट अगर आपके प्लांट के ऊपर ऐसा रिजल्ट आ रहा है, ये जो देख रहे हैं ऐसा रिजल्ट भी आ रहा है, तो भी आप आज से Fertilizer शुरू कर लोगे। लेकिन यहाँ पे भी मैं आपको दूसरी एक चीज़ बात बोलना चाहता हूँ कि Fertilizer में मैं बेसिकली आज जो Fertilizer मैं अपने प्लांट को प्रोवाइड करने वाला हूँ वो है 0-52-34। जी हाँ, ये मेरा पहला Fertilizer होगा और उसके 2 दिन बाद मैं अप्लाई करूँगा 12-61 Fertilizer. ये 2 Fertilizer अप्लाई करूँगा। उसके बाद फिर से मैं एक लंबा गैप ले लूँगा। लंबा गैप अराउंड 7 दिन भी हो सकते हैं, 10 दिन भी हो सकता है, या तो 12 दिन भी हो सकता है। डिपेंड करता है मेरे प्लांट के ऊपर पत्ते कैसे बन रहे हैं। अब मैं आपको बताऊंगा, सबसे पहले जो मैं अभी Fertilizer अप्लाई करने वाला हूँ वो है 0-52-34। अब 0-52-34 इसलिए अप्लाई करने वाला हूँ क्योंकि 0-52-34 बेसिकली हाई फॉस्फोरस Fertilizer है, साथ में उसके पोटेशियम भी है। हाई फॉस्फोरस इसलिए क्योंकि हाई फॉस्फोरस की वजह से हमारे प्लांट के रूट सिस्टम डेवलप होंगे। 0-52-34 की वजह से आपके प्लांट के अंदर फाइब्रस रूट्स डेवलप होंगे जो फीडर रूट्स होते हैं, और ये फीडर रूट्स आपके प्लांट के ऊपर और अच्छी ग्रोथ लाने में हेल्प करेंगे। तो ऐसे में मैं 0-52-34 ज़रूर अप्लाई करूंगा और सबसे पहले अप्लाई करूंगा, और बाद में 2 दिन छोड़ दूंगा, यानी कि आज हुआ है ट्यूसडे, तो बाद में मैं फ्राइडे को 12-61 अप्लाई करूंगा। 12-61 आप सभी को पता है ये ग्रोथ Fertilizer है और उसके अंदर नाइट्रोजन का कंटेंट भी है। अब नाइट्रोजन इसलिए क्योंकि नाइट्रोजन की वजह से हमारे जो प्लांट के नोड एरियाज है वो ओपन होना शुरू हो जाएंगे। इसका मतलब ये नहीं है कि मैं अभी सीधा कैल्शियम नाइट्रेट या तो मैग्नीशियम नाइट्रेट या तो पोटेशियम नाइट्रेट जैसा Fertilizer दे दूँ, बिल्कुल भी ऐसी गलती मैं नहीं करूँगा। बहुत लोग दे देते हैं, लेकिन सबका अपना अपना तरीका होता है, लेकिन ये मेरा तरीका नहीं है कि मैं इनिशियल स्टेजेस पे नाइट्रेट Fertilizer यूज़ करूँ। तो बेसिकली मैं सिंपल Fertilizer ही अभी यूज़ करूँगा। तो 0-52-34 कितना अप्लाई करना है, देखिए ये जो बड़े प्लांट है मेरे, ये जितने भी बड़े प्लांट है उसके अंदर ओनली 1 ग्राम, सिर्फ और सिर्फ 1 ग्राम 1 लीटर पानी में मिक्स करके हमें इसके रूट्स के अंदर दे देना है। जितने भी हमारे छोटे पौधे हैं, ये छोटे पौधे के अंदर हम सिर्फ हाफ ग्राम, 0.5 ग्राम जितना हमें ये 0-52-34 देना है और 1 लीटर पानी में मिक्स करके पर प्लांट के हिसाब से दे दीजिए। उसके एग्जैक्टली 2 दिन बाद यानी कि फ्राइडे को 12-61 दूंगा। 12-61 हमें 1 ग्राम लेना है, 1 लीटर पानी में मिक्स करके ये जितने भी मेरे बड़े प्लांट है उसके अंदर मैं अप्लाई कर लूँगा। बाद में फिर से जो हमारे छोटे प्लांट है उसको फिर से हमें आधा ग्राम लेना है, आधा ग्राम हमें 12-61 लेना है, 1 लीटर पानी में मिक्स करके हम अपने पौधे के रूट्स के अंदर डाल देंगे। हमारी शावरिंग और वाटरिंग यानी कि मॉइस्चर मेंटेन करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, ये तो आपको करनी ही करनी होगी, क्योंकि 12-61 एक बार आप दे दोगे तो प्लांट के अंदर फुटाव जल्दी निकलना शुरू हो जाएंगे। अब ये जो दो Fertilizer है अभी सिर्फ मैं एक ही बार देने वाला हूँ, ये भी आप ध्यान से सुन लीजिए, एक ही बार देने वाला हूँ। जब तक मुझे नहीं लगे कि मेरे प्लांट के ऊपर और ज़्यादा नोड एरियाज खुलना शुरू हो चुके हैं कुछ ये हिसाब से और पत्ते बनना शुरू हो चुके हैं, उसके बाद से मैं अपने प्लांट के अंदर एक प्रॉपर फीडिंग स्टार्ट करूँगा। प्रॉपर फीडिंग क्या होती है? देखिए, प्रॉपर फीडिंग ये होती है कि रेगुलर बेसिस पे हम वो फीड दे रहे हैं प्लांट को। अगर आप कोई भी फीड डिसाइड करते हो, ये आपके ऊपर है कि अगर आपने कोई मिक्स फीड लिया, ये आपके ऊपर है कि आपने कोई मिक्स फीड लिया या तो कोई और फीडिंग ले रहे हो, तो ये आपके ऊपर है। तो लेकिन जो भी फीडिंग आप दे रहे हो उसको एक प्रॉपर फीडिंग बोली जाती है जो आप रेगुलर बेसिस पे देना शुरू करोगे। और वो फीडिंग हमें तभी देना है जब आपके प्लांट के ऊपर पत्ते सारे रेडी होना शुरू हो जाते हैं। ऐसा क्यों? वो इसलिए क्योंकि जैसे ही आपके प्लांट के ऊपर पत्ते बनना शुरू हो जाते हैं तो आपके प्लांट के अंदर फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस बनना शुरू हो जाएगा। और जब से आपका प्लांट फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस बनाना शुरू कर लेगा उसको ज़्यादा एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी, यानी कि उसको ज़्यादा खाने की रिक्वायरमेंट होगी। और तभी से हमें एक रेगुलर फीडिंग हमें अपने प्लांट को देना शुरू करना है। अभी हम ये जो दो Fertilizer दे रहे हैं वो सिर्फ रूट सिस्टम को मजबूत करने के लिए दे रहे हैं, यानी कि रूट सिस्टम को ज़्यादा एक्टिव बनाने के लिए और मैक्सिमम फाइबरस रूट्स डेवलप करने के लिए ये दो Fertilizer दे रहे हैं। और ये जो Fertilizer है ऐसा नहीं है अगर अभी हमें रेगुलर देना है, जब तक हमें प्लांट के ऊपर नए पत्ते बनना शुरू नहीं हो जाते उसके बाद से ही हम रेगुलर फीडिंग करेंगे। ये दो Fertilizer अभी सिर्फ और सिर्फ एक ही बार देना है, यानी कि एक बार हमने 5234 दे दिया और एक बार हमने 1261 दे दिया, बस। बहुत सारे लोग बोलेंगे सर 13-40-13 भी दे सकते हैं। देखिए दे सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है। बहुत सारे लोगों के पास 13-40-13 होता है, किसी के पास नहीं भी होता, उसमें कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आप 13-40-13 दे सकते हो, या तो 0-52-34 दे सकते हो, या तो 12-61 दे सकते हो। लेकिन मैं अभी ये दो फीड दे दूंगा, एक तो 0-52-34 और बाद में 12-61। अगर आपके पास 13-40-13 है तो 13-40-13 दे सकते हो 12-61 की जगह पे। तो ये हिसाब से भी आप फीडिंग दे सकते हो। लेकिन मैं सिर्फ दो बार ही दूंगा और हमारे रूट सिस्टम को स्टाइमुलेट करने के लिए, थोड़ा सा और ज़्यादा उसको एक्टिव करने के लिए, ताकि जल्दी से जल्दी नोड एरियाज़ और जल्दी ओपन हो जाए और हमारे प्लांट पत्ते निकालना शुरू कर दे। तो यही मोटिव हमारा है ये प्लांट को फीडिंग करने का। तो अगर आपको किसी भी टाइप का कन्फ्यूजन हुआ ये टॉपिक से रिलेटेड तो आप प्लीज़ मुझे टेलीग्राम ग्रुप में कांटेक्ट कर सकते हो। टिल then के लिए thank you friends और हैप्पी गार्डनिंग।